लेकिन अब ये पूरा जो लेकिन पहले एक रिपोर्ट लेकिन पहले एक रिपोर्ट लेखते दिल्ली में बीजेपी सरकार ठंडे बस्ते में मोदी ने क्यों लगाया प्रेंग अब दिल्ली में कैसे बनेगी सरकार पहले मोदी सरकार जोह दिल्ली में सरकार बनाने के लिए आगे पर चुकी थी लेकिन अब दिल्ली में बीजेपी सरकार ठंडे बस्ते में गाल दी गई है राचनीती कलियारों से खबर आ रही है कि मोदी सरकार अब दिल्ली में जोर तोर की सरकार नहीं बनाना चाहती पार्टी आला कमान भी जोर तोर से सरकार बनाने के खिलाफ है और पार्टी अपना पूरा ध्यान अगले कुछ हफ़ते में खोने वाले महराश और हरियाना विधान सभाच चुनाबों पर रखना चाहती है पार्टी का मानना है तो प्राजबाल अगर नियोता देते हैं तब ही इस पर विचार किया जाएगा हलक सूत्रों ने बताया है कि बीजेपी ने आखरी फैसला तीन नेताओ पर छोड़ा है तीयम मोदी और बीजेपी आला कमान ने दिल्ली में बीजेपी की सरकार बनाने की हालत में आखरी फैसला लेने का अधिकार नितिन गटकरी प्रभात ज़ा और सतीश उपाध्याय पर छोड़ा है वहें आम आपमी पार्टी दिल्ली में चुनाव कराने के लिए पूरा एड़ी चोटी का जोर लगा रही है इसी के लिए आप नेता ने दिल्ली के उपरा जुपाल से मुलाकात में बीजेपी पर क्ये इस्टिंग की कौपी दी और मांग की कि वो अपना फैसला बदले आज हमने उनको इस्टिंग की कौपी दी है जिसमें दिनेश महनिया को चार करोर रुपए दे के खरीदने की कोशिश की जा रही है और बीजेपी की सरकार बनवाने के लिए चार करोर रुपए दे के खरीदने की कोशिश की जा रही है हमने LG साब को कहा है कि ये रिक्वेस्ट रब बदल दें क्योंकि भारती जनता पार्टी होस्टेडिंग करके सरकार बनाने की कोशिश में हैं और अगर होस्टेडिंग करके दिल्ली में सरकार बनेगी तो वे इमानदारी को चोड़िये अपनी पार्टी पर लग रहे है आरोपो पर बीजेपी ने भी सफाई देने में देरिया हैं की और पार्टी अधक्ष सती शुपाध्या ने आपको अपने चुनता करने के लिए कहा है कि कॉंस्टिशन के अंतरगर लेफ्टियन गवरंडर और लोगतांत्रिक प्रिक्रियां सरकार बनना या नहीं बनना यह आम सी बात है आज बिल्ली में अस्तिती यह बनी है कोई नई बात नहीं है बहुत सारे राज्यों में भी ऐसा हुआ है और बीजेपी सरकार बनाईगी या नहीं बनाईगी आप अपनी चिंता कीजिए भारती जमता पार्टी के बारे में आप चिंते क्यों है आपको यह क्यों लगता है कि मेरे MLS को खरीदा जाएगा आपके लोग आपके बारे में क्या टिपड़ी कर रहे हैं कुमार विश्वास की टिपड़ी आपके सामने है आपका जो डिक्टेटर्शिप है वह आपकी पार्टी में तो चल सकती है हाला कि वहां भी चलना मुश्किल है वहां भी चलना पार्टी ने धिलि के उपरा जिपाल के फैसलों पर सवाल उठा दिये हैं और कहा है कि एल जी निश्पक्ष फैसले ले ? उनको बगेर किसी दबाओ के नीचे आए फैसला करना चाहिए उचित फैसला करना चाहिए जो फैसला पारदर्शित हो वो करना चाहिए और उपराजपाल से यही उमीद है कि इस कसोटी पर वो खरे उतरेंगे और जो भी फैसला करेंगे वो बगेर किसी दबाओ के हेटाय करे अगर भारती जन्तापाटी को सरकार बनाने के लिए बुलाया जाता है जब कि ये मालूम है कि उनके पास नंबर नहीं है तो यकिनां पुरा देश ही ये शुबा करेगा केंद्री ये सरकार LG पर दबाव डाल कर BJP की सरकार बना रही है सुप्रीम कोट ने दिल्ली में सरकार पर आम आदमी फार्टी की याचका पर सुनवाई 10 अक्टूबर तक टाल दी है अब बड़ा सवाज ये है कि क्या वाकई दिल्ली में BJP सरकार नहीं बनाएगी या क्या दिल्ली में BJP के नेता PM की राय की अंदेखी कर पाएंगे सुप्रीम के लिए मोहित शर्बा की रिपोर्ट तो ठंडे बस्ते में यहाँ पर सरकार दिल्ली की डाल दी गई है यानि कि जो अब तक कदम उठाने की कोशिश की जा रही थी BJP के तरफ से वो तमाम चीज़े पीछे कर दी गए है सवाल ये उठता है कि नरेंदर मोदी ने आखरी ये ब्रेक क्यों लगाया है दो महमान इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो मौजूद है उनका परिशे आप से करा देते हैं सबसे पहला सवाल आप से सीधा सा सवाल क्या आप लोग सरकार बनाने जा रहे हैं और अगर ऐसा हो रहा था क्या वास्तम में नरेंदर मोदी ने ब्रेक लगाया सुमेच जी जो सरकार बनाने का काम है वो इस समय सारी गेंच जो है वो गवर्नर के पाले में है और गवर्नर साहब ने एक पत्र लिखा हुआ है जो सारवजीनिक हुआ है कि राश्पति से उन्होंने अनुमर पानी है अब इसमें सवार यह आठा है जब तक आपको बुलाया नहीं जाएगा सरकार बनाने के लिए आप कैसे अपना दावा पेस करेंगे पहले आपको सरकार बनाने के लिए राजपाल की तरफ से आमंतरन मिलेगा तभी तो आगे करनम बढ़ाएं गे अभी राजपाल की तरफ से भारती जन्ता पार्टी के किसी नेता के पास या ज़त्फ के पास, जो प्रिकरिया है उसके ताहorar कोई आमंत्रण मिला ही नहीं है, पिर सरकार बनाने ना बनाने का सवाल कहा होता है? अगर कोई अमंत्रित किया जाए वो एक तमाम चीजे जो है उनके उन चीजे को कही न कहीं consider तो किया जा रहा होगा क्या सिर्फ एक formality के तौर पर इंतिजार थोड़ी किया जा सकता है कि जब तक महां से कोई चिठी नहीं आएगी या कोई न्योता नहीं आएगा तब हम उस पर बैटेंगे हम सोचेंगे वो तो एक वो नहीं है अगर कहीं ना कहीं जहन में तो इसा होता है तो जब कोई आमंत्र आता है यही अंतर है यही भारती जंता party की खोबसूर्ती है कि हमारे है कोई एक और नहीं करता है अगर कोई आमंतरन इस तरह से राजपाल महोदाई की तरफ से आता है भारती जनता पार्टी को तो निश्चित तरफ पर भारती जनता पार्टी की नेता आपस में विचार भी मर्स करेंगे और जो निचित उचित होगा और निड़े सब के सामने होगा आपके सामने होगा और दिल्ली की जनता के सामने होगा नहीं सवाल यही है कि बार-बार जिस चीज को आमादी पार्टी की तरफ से भी कहा जा रहा है कुछ दिर बाद जो संदीव दूबे साब हमें जोइन करेंगे उनसे मैं ये सवाल जरूर पूछूँगा बार-बार सवाल सिर्फ यही है कि BJP क्या चाहती है BJP की तरफ से अपने पत्ते साफ नहीं किये जा रहे हैं आप लोग बार-बार कहते हैं कि गेंद उपराज जपाल के पाले में हैं वो जब तक कोई निर्णय नहीं लेते हैं तब तक कुछ नहीं किया जा सकता है वो आपकी बात सही है सम्वेधानिक तोर पर एक प्रक्रिया है उस प्रक्रिया को निभाया जाना चाहिए मैं आपकी बाद से पूर्टा सहमत हूँ लेकिन ऐसी कोई बाउंडेशन नहीं है कि आप उस पर तब तक विचार नहीं कर सकते क्या विचार तो चल रहा होगा ना पार्टी में कहीना कहीं बंतनायन तो चलती है ना दो चीजें हैं जब तक कोई कहीं पर माल लीजिए आपकी कहीं आप खुद कहीं आवेदन देते हैं अगर कहीं कोई वैकेंसी नहीं है तो आप आवेदन कैसे देंगे ने दोनों चीजे हैं सुमिजी भारती जनता पार्टी हर इस्तिती की तयार है भारती जनता पार्टी के पास यद सरकार बनाने का कोई प्रस्ताव आएगा तो सरकार बनाने पर विचार करेगी अगर आज की तारिक में चुनाव होता है तो भारती जनता पार्टी चुनाव के उस वक्त अर्विंद केजरिवाल या आमादमी पार्टी और बीजेपी उन उच मान दंडों को निभाने के लिए मजबूर हुई थी क्या उनी मान दंडों को मान लिया जाए जब आप लोगों के पास 32 विधायक थे और आप लोग अपना बहुमत साबित इसलिए नहीं करना चाहते थे कि अगर हम लोगों ने ऐसा किया या खरीब फरोक्त या फिर होस्ट्रेटिंग को कह रहा हुई या इस तरीके से जोड़ तोड़ से सरकार बनाई गई तो उसका खामियाद आपको लोग सबचना में बढ़ना पड़ेगा पर पेश में पार्टी विचार करेगी सरकार बनाना है कि नहीं बनाना है इसमें कौन सी वड़ी बात रहा हुई दो परिस्थितियां जिनको मैं एक जगह जोड़ कर देख रहा हूँ एक वक्त है जिस वक्त तीन-चार राज्यों के यहां पर विदानसवा चुनाव होने है और अभी बीजेपी के पास कही ना कहीं पसोपेश की इस्तती है क्या ठीक यही इस्तती दिसंबर में भी थी कि इसी लिए उस वक्त सरकार नहीं बनाई गई कि लोगों के पास मैसेज क्या जाने वाला है क्या महाराच और हर्याना के अंदर क्योंकि मेट्रो सिटीज के मेरे साथ संदीब दूबे साम आमाद्मी पार्टी से भी जुड़ गए हैं उनसे भी मैं सवाल ज़रूर पूछूँगा लेकिन उससे पहले मैं आप भी के पास रहना चाहता हूँ दिनेश साब कि क्या वैसी परिस्तिती आप लोग आकलेंड कर रहे हैं और जो परिस्तितिया कई न कई तो सुमिजी होते रहते हैं देसे पर वें यह तो भारती रोगतंत्र की यही खुबसूर्ति हैं आज किसी राज में चुनाओं है तो कल को किसी राज में चुनाओंगे do खुड कहा था कि ना तो हम भाई किसी को समर्थन लेंगे नहीं तो हम सरकार बनाने की इस्थिति में नहीं लेकिन आप देखे हैं भारती जंता पार्टी ने जो कहा उसको किया लेकिन आप पार्लियुक् sold कि कोacerส वेनалы में हाँ बिल्कुल उनको मौका दिया गया और उन्चास दिन में भाग खड़े हूँ इसमें कुंसी बड़ी बाग अब क्या कर रहे हैं अगर आज चुनाओ की घोचरा हो जाए तो भारती जंता पार्टी आज चुनाओ लड़ने के लिए तयार है अगर आज सरकार बनाने का कोई प्रस्ता हुआएगा तो पार्टी उस पर विचार करेगे हम कोई पहली बात चुनाओ लड़ने तो भी तैयार है उपराज जपाल साब में अगर नियोता देते हैं तो हम सोचेंगे भी लेकिन फिलाल जो खबरें हैं उसके अनुसार नरेंद्र मोधी ने इंकार कर दिया है अब पता नहीं ठीक है संदीब जी क्या लगते हैं आप लोग आप खुश हैं तो यह मुझे एक बात समझ में नहीं आ रही है मेरे बीजेपी के मित्र साथी जो बाते कह रहे थे भाजपा इस समय हवा में तीर चला रही है भाजपा चारों तरह से फसी हुई है वो बेहिमा बेहिमानी कर रही है बेहिमानी से सरकार बनाना चाहती है लेकिन उसे इमानदारी दिखाना पड़ रहा है 7 साल से MCD में दिल्ली में सरकार है आप चले जाएए जहां गड़े है पारी सुई तलाफ बन गड़े थे मैं उसी मुद्धे पर आ रहा हूं नहीं बना रहे हैं, थंडे बस्ते पर डाल दिया है, इनकी बात सुनिए, इनका दर्द सिर्फ यह है कि आम आदमी पार्टी को कॉंग्रेस भाजपा के लोग कैसे निपटा हैं, क्योंकि इनके गले में हड़ी जैसे नहीं होती, कुत्ते गले में आ जाती है, वैसे इनलों के करले में हड़ी गुजगा के, यह नहीं लोग हैं, नहीं तरीके से राजनीत चाहते हैं, इनको पादर सिता चाहिए, अगर आगे कुआ पीछे खाये वाली परिस्तिया बन रही हैं, तो क्यों बन रही हैं, कैसी बन रही हैं, उसकी पूरी जिम्मेदार भाजपा कॉंग्रे सीधा सा सवाल है, क्या अगर जो आरूप लगा जा रहा है, उपराज जपाल जो है, आप लोगों के पास जिस वक्त आपने ये दावा पेश किया था, कि आप सरकार बनाने वाले हैं, आप लोगों के पास कहां थे पूरे विदा हैं, कॉंग्रेस की चिठ्थी पहुंची, आप लोगों ने दावा कर दिया, उसके बाद आपकी सरकार बन गी, उनके पास भी तो कोई ऐसी सपष्टा नहीं थी, ये सवाल तो इस वार BJP के पास है, उनके विकल्प होना चाहिए, आप LG की चिठ्थी, LG महोदे की चिठ्थी पढ़ी है, जो राजपती जी मैंने कोई आपके सामने पढ़वा देता हूँ, हमारी जो सबसे बड़ी समस्य हम बता रहे है, हम नहीं चाहते कि भ्रष्ट आचनर से BJP सरकार बनाये, और ना हम उसको बनाने देंगे, क्यों? क्योंकि उत्तर परदेश में जब कल्यान सिंग की गौर्मेंट थी, सेम इसी प्रोस करनाटक के अंदर जो प्रस्तिती आज दिल्ली में है, वैसे माननी गौर्णनर जी ने वहाँ पर सरकार बनवाने की पुरु में कोशिस है, तो पुरु की चीजों से हमें सीखना चाहिए, क्या दिल्ली को भ्रस्टाचारियों और माफियाओं का अड़ा बनाना है, जो स्व बिधान की दुहाई दे दे के पानि पी रही है, कॉंघरेस के मित्र कॉंघरेस के विधायाएं, वो कौन थी जादु की चर्ड़़ा के लोगों के पार बना लेंगे, अल्कमत में रहते हुए विधायक नहीं है और सरकार पराइब गश्तित्यां कि आपने चपेश्ट सेश्टाय के पाइए यहां को आप नहीं आप नहीं, आप जाईए हमारे साथी के पास लेकिन दूर्गेरजी के पास आपने काया लेकिन एक मिनिट के लिए, आप संधीब जी बात कितनी अची आप पाइटी के लोग करते हैं लेकिन काम कुछ नहीं करते हैं अभी आप संदेव जे आप बना के रहा हैं कि जिस संविधान के आप दुहाई हैं कि बात आप बहुत अच्छी करते हैं लेकिन काम आप नहीं करते हैं आप संविधान को तोड़ने की बात कर रहे हैं जब आपके पार्टी के लोग संविधान तोड़ रहे थे आपके मुख मंतरी थे अरविंद केजरी वाल मुख मंतरी होते हुए धारा 144 लगने के बावजूद उन्होंने धरना दिया तब संविधान की बात नहीं हुई जब हाई कोड कोई नेड़े देता है आप उस पर अंगली उठाते है तो संविधान की बात नहीं होती है जब राजपाल एक पत्र लिखते हैं राजपती को तो पत्र कैसे लिखेंगे अब आप पार्टी के नेताओं से पूँचे कि उसकी लाइन क्या होगी क्योंकि उन्होंने जो लिख दिया कि सुक्र गुजार होंगे अभी यही आप अपत्र उठाएंगे किसने कहा था संदीब जी एक आप से निवेदन है किसने कहा था केजदीवाल साहब अपने बच्चों की किसने कहा था आप लेते समर्थन किसको दिक्कत आपने सरकार मनाई भारती जनता पार्टी ने कोई आपत्र की मान लीजिए अभी कुछ नहीं है सुमिज्जे अगर आ से आपके विधायक तूट नहीं रहे हैं कांग्रेश PARTY की विधायक तूट नहीं रहे हैं तो भाषपा का माहस्फित्ध नहीं होगा आपके हिसाभ से पानी से लगेए बार-बार कहा गया है कि उपराजपाल जो है बीजेपी के दबाव में काम कर रहे हैं आखर ये जो नियोता देने की बात सामने आई है ये क्यों दिया जा रहा है देखिए मुझे लगता है कि अभी जो वर्तमान परिप्रेक्ष में हम दोने लों को सुन रहे थे यही है क्योंकि देखिए एक तरफ भारती जनता पार्टी के दर में सहकार बन चुकी है कहीं ने कहीं अब जो है बीजेपी चाहती है कि जो आगामी जो विधान सभा चुनाओ है और अभी दिल्ली में जिस तरह से मामला लटका हुआ है लेकिन आज का थोड़ा सा डेवलेप्मे जो आरोब जो मढ़े जा रहे हैं कहीं कहीं प्रेशर में है तो मुझे लगता है कि अब बीजेपी को थोड़ा सा यहां पर एक से पैसे लेकर के अब जो है आला कमान को शायदिय लग रहा है कि अभी इसको थोड़ा सा ठंदे बस्ते में लगते हैं और महराष्ट और बाकी बिल्कुल सवाल यही है कि मतलब अगर पूरा और बात की जाए तो सवाल है दिल्ली की सरकार का दिने साब मैंने जो बात कहीं अभी कुछ दिर पहले कि आप लोग महराष्ट और हर्याना पर ध्यान किंदित करना चाहते हैं वक्त देना चाहते हैं दिल्ली को इसलिए सोच रहे हैं कि ज्यादा वक्त यहां पर खीचा जा सके उसके बाद वक्त मिले और उसके बाद दिल्ली में विदान सबा चुनाओ हो जाएं ने हम लोग कोई वक्त नहीं खीचना चाहते हैं हम तो आज कह रहे हैं आज अगर दिल्ली में चुनाओ की घोसरा होती है तो भारती ज पर भारती जनता पार्टी उसके बिचार करने के लिए तयार है हम दोनों चीज़े कह रहे हैं हम कोई लुकाच शीपी का खेल नहीं खेल रहे हैं और हम परिस्थिती जो है यह काफी असमंजस वाली है एक तरफ आम आदमी पार्टी दावा करती है कि हम चुनाव चाहते हैं साफ कर चुकी है शायद उन से जादा बहतर तो कोई नहीं कर सकता और तीसरी बात है बीजेपी की जिसमें बार बार यह दावा किया जाता है कि हम चुनाव जानी के लिए तयार हैं लेकिन हम विचार करेंगे हमारे विकल्प खुलेक्ती कौन सी है इसे कैसे डिफाइन किया अब देखे मुझे लगता है कि सुमित दो तीन बाते हैं जिनको की बिलकुल यहां पर इस डिबेट में हम लोगों को बात करनी चाहिए यह तो है कि भारती जनता पार्टी की इसी ती क्या है सरकार बिलकुल बनाना चाहती है आम आदमी पार्टी उन्चास दिन की सरकार चल पार्टी जनता पार्टी के पास नंबर्स नहीं है अब जो है LG के चिठी लिखने के बाद जो यह पूरी राजनीती गर्माई हुई है आम आदमी पार्टी जो है अब कोई मौका नहीं चोड़ना चाहती BJP कि उपर खासकर यह जो इस्टिंग ऑप्रेशन हो गया भी इसकी वहता तो जो है वो एक अलग विशह हुए है कि क्या है उसमें सचाई कितनी हाला कि आम आदमी पार्टी दावा कर रही है कि वो पूरी तरह से सही है और उसने आज LG को भी उद दिया है कि वो उसको देखे और अगर उनसे वो संतुष्ट नहीं हुई तो राश्टरपदी के कि जो चुनाओ है जो कि उतने ही महत पूर्ण है इसलिए थोड़ा उन पर फोकस किया जा और इधर तो कि अब राजपाल जो LG ने चित्थी लिखी है अब उधर से राश्टरपती जो है कानूनी फलाल ले रहे हैं और उस पर से क्या आता अगर सरकार बनाने का मंतर आता है तो पूर मुझे लगता है कि वहारती जनता परटी जो है अपना आगे जो है बल्कूर है लेकि रही हम ऐरें बार बार कहाción कर रहे है कि कही ना-कही नरेंद्र मुदी इस चीजसे क्षूस नहीं है तीन निताओं के हम नाम भी बोले है जो डिखा töईthere ढे है कि नितिन कड़ जाएगा उनके पास नंबर नहीं है जिस वक्त उपराज पाल साहब की आपको चिठी मिली थी आप लोग के पास मेंडिट था हाः या ना सिर्फ हाया ना मैं बता रहा हूँ वो समभिधान की बात मैं बता रहा हूँ कॉंग्रेश ने हम लोग मांगने नहीं गहते समर्थन ज वो प्रेस्टिती बिल्कुल ही अलग है। दोनों को एक तरह से जोड़ के अगर हम सम्मेदा लगा कि आम आदमी पार्टी के पास मेंडेट है। आप लोग भी तो उन्हें बौका दीजिए कि आप लोग भी चिठ्ठी के अंतजार कीजिए क्या पता उन्हें एक चिठ्ठी मिल जाए ऐसे। अगर बीजेपी को नियुता मिलता है उसके बाद वो सरकार बनाती है। अगर बीजेपी ऐसा कुछ करती है तो जाहिर आप लोगों को सर्टिफिकेट मिल गया। आप एक बात बताईए तो सबसे बड़ी बात मैं आपसे आज पूछता हूँ या बीजेपी के लोगों से पूछता हूँ जो दिल्ली के आज इस्थिती है आप चुनाओं से क्यों भाग रहे हैं आप आप आदमी पार्टी को भगोड़ा कहते हैं भगोड़े तो आप हो ग पार्टी को निप्टा दिया निप्टाना का मतलब आप समझ रहे हैं तो ये दोनों पार्टी यां सिर्फ और सिर्फ आम आदमी पार्टी से इतनी इनको पीडा के हो क्योंकि नए लोग है राजनीत में हो सकता है थोड़े पक को हो हम लोग इनके जैसा राजनीत हमें नहीं आता हो इनके तरह हम जूट को सही और सही को जूट नहीं बना पाते हो फरेवी नहीं हो हो सकता है इतना ज्यादा फरेव ना आता हो इतना ज बेवापस आते हैं, लेकिन यहां सफाय के बात हो रही है, वो तमाम पार्टें जो विरोधी हैं, उनका कही ना कहीं यह मैंडिट रहता है, कि अगली पार्टी को खत्म कर दिया जाये, राज नितिक इस तर से, वैसे कोई यहां पर खुन खराबी की बात नहीं हो रही है, दिन ही इसलिए करती है तो सरकार बनाए ओर संदीब जी पहली बार नहीं होने जा रहा है कि अल्ब मत कि कोई सरकार बनने जाँ रह tung उसलिकी भारती जन्ता पार्टी की तरफ से मैं कहा रहा हूं कि हम समाज निर्माड के साथ सरकार निर्माड करना चाहते हैं और उस सरकार निर्माड के साथ हम राष्ट का भी निर्माड करना चाहते हैं और राश्कार निर्मार हम कर रहे हैं उसकी चिंता आप ना कीजिए आप जिसकी बात कर रहे हैं हम तो चाहते हैं कि सफ़ाय हो जाए हमने कहा था कांग्रेस मुक्त भारत कर दिया और जिसकी बात आप कह रहे हैं आप अपने चर्चा के प्रारंबेक चरण में आपने कहा था क कि हम सरकार उस परफेश्ची में बनाए कि जब कांग्रेस पार्टी ने अपना समर्थन पहले दे आया था राजपाल को यह आपकाता है। वास्तव में कि दिल्ली को सरकार इसी तरीके से मिलने वाली है बीजेपी भी क्या अपक अपने कदम पीछे की चलेगी और साथ साथ एक सवाल ये भी कि कुमार विश्वास जो आमादमी पार्टी के महत्वपूर्ण नेता है वो क्यों मोदी के मूरिद हुए जा रहे हैं एक प्रेक लेने तुरंट बटते हैं जिस से जलकने लगता है कुमार विश्वास का मोदी प्रेम आखिर इसका माजरा क्या है कि नरेंद्र मोदी के लिए बार-बार कुमार विश्वास का प्रेम उबढ़ कर सामने आ जाता है और क्या वास्तव में आमादमी पार्टी के अंदर कुमार विश्वास को लेकर और फिर आपको बताते हैं कि क्या वास्तविक माजरा क्या है आपके बड़ बोले विश्वास क्यों हुए मोधी के मूरीद क्यों करते हैं आप से बगावत आप आदमी पार्टी दिल्ली में बीजेपी को सत्ता से बहार रखने में जुटी हुई है तो दूसरी तरफ पार्टी के सीनियर नेता कुमार विश्वास प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी के लिए पार्टी से बगावत पर आमादा है आपके सीनियर नेता कुमार विश्वास ने अंग्रेजी समाचार चैनल टाइम्स नाव को दिये इंटर्व्यू में कहा है कि वो नरेंद्र मोदी के जंग दिन पर सूरत में आयोजित होने वाले कारक्रम में हिस्सा लेंगे और उसमें कवीता पार्ट करेंगे कुमार विश्वास ने ये भी कहा कि अगर उनकी पार्टी उन्हें इस कारक्रम में हिस्सा लेने से रोकेगी तो वो पार्टी छोड़ देंगे कुमार विश्वास ने कहा कि मेरी कवीता में कोई पार्टी या सरकार नहीं आ सकती लेकिन अब कुमार विश्वास ने अपने सुर बदल लिये हैं और कहा है कि अगर मुझे नहीं बुलाया गया तो नहीं जाएंगे और बीजेबी पर जम कर हमला बोला कवी सम्मेलन में आने और बुलाने की सच्चाई तो बहतर विश्वास और आयोजगी बता सकते हैं लेकिन एक बात तो साफ है कि यही कुमार विश्वास इन दिनों लगाता किसी ना किसी बहाने अपनी पार्टी पर निशाना साथ रहें तो दर्शन नियूस के लिए मोहिश शर्मा की रिपोर्ट बले याब आदमी पार्टी और बीजेपी में तरना थनी हो लेकिन कुमार विश्वास इस वक्त नरेंदर मोधी के फैन नजर आ रहे है हाला कि बाद में उन्होंने स्पस्चिकरन भी दिया है कि उन्हें नियूता नहीं मिला होता तो वो जासे मैं इसे कोट करना चाहूंगा मिला होता तो वो जाते संदीब साब नियूता मिलता तो कुमार विश्वास जाते पहले भी तारीफे कही है उन्होंने लेकिन उस वक्त वो राजनीती में नहीं थे, यह आपकी तरफ से स्पस्चिकरन आएगा, लेकिन उस वक्त की परिस्थितियों से अब की परिस्थितियां बिल्कुल अलग हैं, क्या आम आदमी पार्टी कुमार विश्वास के बीच में कुछ पक रहा है? मैं आप एक बात बताओ, आप डॉक्टर है, क्या डॉक्टर किसी का जाती धर्म और पाटी देखके उसका इलाज करता है? एक लॉयर क्या जाती धर्म और पाटी देखके केस लड़ता है? कुमार विश्वास एक कभी है, रास्ट हित में कविताएं कहते हैं, देश के कोई केस आता है, तो आप लड़ने के लिए तयार हो जाएंगे? वैसे ही अरविन को कुमार विश्वास से अलगनी किया जा सकता, वैसे मनीश जिशोदिया को अरविन से अलगनी किया जा सकता, वैसे ही मनीश देखके जिस परिपेक्ष में कहा और जो बाते कहीं जब इंटर्वीव में जब हम एक दूसरे से बाते कर रहे होते हैं दिल से खुल के बाते कर रहे हैं उस व्यक्तिके मन में कोई छल प्रपंच नहीं है आप उसको बढ़ा चड़ा के और गलत अर्थ भी ले जाओ कि कैसे आम आदमी कि खिलाफ लड़ रहे थे उल्टे कॉंग्रेसी मार भी रहते हमारे कारकारटां को शपड़ भी मार रहते अब उन्हें गालियां भी दे रहते वो सब कुछ सुन के उसके लोगों ने वो शाजा इल्मी के बारे में कुछ गडबड हुई है उनके बारे बातचीत की जाएग उनके बारे में सुना जाना चाहिए उस वक्त आप लोग नहीं सुनते हैं उनकी जो पार्टी लाइन है उसे हटकरो बयान देते हैं उसके बारे में आप लोग फिर नहीं सोचते हैं फिर कुमार विश्वास वो देशभक्ती और उनका कद कहा चला जाता है उनका कद है आज अच्छी है, बुरी है, हर बातों को हम लोग एक दूसरे से, हमारी आपकी दोस्ती तो तभी चलेगी ना, कुछ कमी आपने हो, कुछ कमी आपने हो, गुलाम नभी आजाद की तरफ नरेंगर मोदी की तारीफ की गई, दिगुजय सिंग ने भी उनकी तारीफ कर दी, क्या कुम हम आलोचना करें बार-बार, लेकिन वह गलत कर रहा है, तो हम विपक्ष होने के नाते, हम बादनी पार्टी के बाकी नेतावी सामने आए कहें, कि नरेंद मोदी ने बहुत अच्छा किया है, उन चीजों के बारे उन चीजों के बारे उन चीजों के बारे उन चीजों के ब सिर्फ आलोचना करते रहें तो हम गाधिवादी तरीके से राजनीत करते हैं अलोचना ही हो रही है और उसमें खासकर कुमार विश्वासी बार-बार सामने क्यों आ रहे हैं और रही उनके यूटन की बात वो तब हुई जब संयोजिकों ने खुद इंकार कर दिया उन्होंने जैसी बी उसका एक ही मनसा है कि किस तरह से आमाद्मी पाटी में फूट डली जाया वात्मी पाटी को ठोड़ी जाए और बताया के पुरे दुनिया को आम आद्मी पागणे के लोग कांई इनमें और मेरे मेरे तरही है यह वापस आँगा एक बार फिर पोछूँगा दिने जी हसल में अभी जितनी बाते हमारे मित्र कह रहे हैं संदीब जी आदमी बहुत अच्छे हैं सिर्फ गलत पार्टी में फस गया है अभी यह कह रहे थे कि मुझे बहुत बड़ी आपकती है इन्हों ने कहा कुमार विश्वास देश भक्त है बड़े देश भक्त है लेकिन कुमार विश्वास से बड़ा देश भक्त कोई नहीं है इस पर मुझे आपकती है नमबर एक चीज और दूसरी चीज आपने यह कहा कि जो संस्थापक सदस्तों में उन ही जा सकते हैं। साजिया इलमी कहां से थे? बहुत सारे कितना किन का नाम गिनाओं। दरजन भर लोग जो संस्थापक सदस्त थे वो आप पार्टी को छोड़कर चले गए। यह बात मत करिए। लेकिन देखिए जो आप कहके आये थे लोगो देश की जंता पूरी तरह से समझ चुके और जिसकी बात आप तक रहे हैं। तो समझ जी कि आद दिगविजय जी भी जो है तारीब कर रहे हैं। करना चाहिए अगर उनको ऐसा कुछ लगता है दरे दुर्बोदी की तारी वो करना चाहिए अगर बीसंदीर तो अर्वीन में कोई अच्छा ही नहीं करते हैं करते हैं अगर को आप दोसी सारा देते हैं एक इसके पहले जिसमें साजिया इलमी को के उपर इस्टिंग होता है कुमार विस्वास के उपर इस्टिंग होता है उसको आप जुखला देते हैं अगर आपने का ये कर आप आप मीटर से नाप रहे तो मीटर से नाप इए एक ही चीज को क्यों है इस खैंच कर रहे है अगर यहां पर कुमार विश्वास इस तरीकि की टिक नी कर रहे है तो क्या है आज यह लगने लगा है कि आब आद में पार्टी अपना वो जो बैलन्स था जिस पर ठीकी हुई थी वो खत्म हो रहा है अब बीजेपी तरफ जाना चाहिए अब बार जो है पहले भी नरेंदर मुदी की तारीफ बिल्कुल बेलकुल अब जो है जैसी बात है कि जो अभी इंटर्व्यू की कि आप दिखा रहे थे उसमें बात चीत के दौरान उन्होंने बात कही है और अभी उसके बात जब उसके उनकी दुबारा बायट जो आपके द जाता तो पहुंच चले जाते हैं मैं उसी चीज प्यारा हूं कि वो कह रहे हैं कि अगर उनको बुलाया जाता सूरत में तो वह वहां कप्तापाट करने जरूर जाते हैं और नरेंदर मोधी को एक प्धान मंतरी के तोर पर वह तारीफ कर चाहिए तो मुझे लगता है कि कही प्रफेशनल लाइफ है वो उसमें जी सकता है मैं भी इसे अगरी करता हूं ठीक है ऐसा होता है कि प्रफेशनल और एक जो आपका समार सेवक के तोर पर या नेता के तोर पर या पार्टिंग तोर पर एक अलग आपका बैगराउंड हो सकता है लेकिन जो संयोजगों की प्रफेशनल लाइफ है तो उनके जहन में तो कुछ चल रहा होगा ना तो लोगों के बीच की बात है और उस बीच की बात में हम कोई भी एक पक्ष रखें वो मुझे लगता है कि नया नहीं होगा क्योंकि जो आयोजग है और कुमार भाई हैं उनके बीच की वारता है उस मैं वेक्ष बीच तोर प्र कोई टिक प्रिदिया हैं लेकि मारा विश्वात उनको उनको फोन कर रहे हैं तो सवाल है कि कया कहीं ना कहीं जहन में चल रहा था कि नरेंदर मूधी के सामने जाय जाय और कुछ अपनी इमेज इंक्रीज करी जाए, एक दिखकत मैसूस हो रही है। और उसको लेके वहाँ प्रोग्राम और आपको पता होने जहां भी कुमार जी का प्रोग्राम होता है। लेकिन सवाल मेरा बार बार यही है, कि वह खुद फोन कर रहा है। मैं आपको एक बताओ, आपकी हमारी मित्रता है, आपके मित्रता के वस हम यहां आते हैं। अब हम आपने हमें फोन के असंदी भाई आना है, मैं रेगुलर आता हूं, मुझे एस्पेक्टेशन है कि आप मुझे बुलाएंगे। हमारी आपकी दोस्ते, उसके बीच में आदमी को लगता है कि हमारे आपके इतने अच्छे बंधन है, उस बंधन को हम कैसे तोड़े। वैसे ही वहां के आयोजको और कुमार के बीच एक बंधन था। गहा ने आपका है, अधनी पार्टे के अंदर कुमार विश्वास के इस वक्त जो आपने डेफिनेशन दी थी, कुमार विश्वास के कद्दावर ने था, मैं उससाब से पूछ रहा हूँ क्या आम आदमी पार्टी को तोड आ यह गलत बात है यह गलत बात है सवाल दोनों पार्टि दोनों पक्षतों से पूछा जाने चीए ठीक है पूछे पूछे नहीं मुद्दों से भाज जाएंगे बटकाएंगे देश को इनके आते ही सब्सक्राइब करते हैं कि इनको जनता के सिवक हैं या जनता के नौकान इससे बड़ा उनका कद नहीं है लेकिन ये मालिक बन के बैटे हुए, रूल कर रहे हैं और रूरल के तरह बात करते हैं कि हम जो चाहेंगे वो कर लेंगे जैसा हो होना चाहिए वैसा होगा अब ये पूरे देश में इनकी आखे गड़ी की कैसे भी केन प्राकेन दिल्ली की सत्ता अतियालो सत्ता में बैठ जाओ, इनको सिर्फ चीप मिनिस्टर की कुरसी दिखती है और इनको अर्विंद इसलिए भागोडे दिखते हैं कि हमने कहा कि हम जनलोगपाल नहीं लाए तो हमने कुरसी छोड़े दिया और जबकि ये भागोडे हैं सचाई में आज दिल्ली की जन्ता की एक उनगार है और ये चुनाओं से भाग रहे हैं दिल्ली की जन्ता चाहती है कि आंपिबाओ मुद्धों पे बैठ हो रही है ये एक-एक सवाल का उत्तर ले जो आप सवाल हम लोग दूसरे मुद्धे को डाइवर्ट कहीं करते ही नहीं आप जो सवाल उठार उसी को मैं जवाब दे रहा हूं आपने कहा कि कुमार विश्वास जी जहां भी कब्त्या पढ़ने जाते हैं नहां जी जाते हैं सबसे ज़्यादा नौजवान उनके साथ होता है उसका प्रमाणा मेठी में मिल गया जराच्छा मा कीजिए मैं था अमेठी में न आप यही तो राजनी बदलने हम आया हैं आप जाईए छोटे छोटे लेवर पे धर्म के नाम पे जाती के नाम पे किस तरह की राजनी थे आप पाएंगे जिस दिन वो लोग जाब जाएंगे संदेब जाब करे कि रहने वाला आप को जाब कारी तरह कुछ ले लेकिसे तक आलगोगों, इस में वी प्रषियों गयादत बंद कीजिए तो आपको नहीं रहा हूं कि आपने कहा है बहुत लोग प्री हैं उसका जबाब वहां के जनता ने आपको दे दिया आपने कहा कि बहुत अच्छे वक्ता हैं आपकी पाइटी में जब तक लोग रहते ना तब तक बहुत अच्छे सब्साजिया इल्मी भी आपको बहुत अच्छे लगते थे जितने लोग छोड़ के चले गए ओभी आपको बहुत अच्छे लगते थे लेकिन आप की करणी और कथनी में जो अंतर है जो आप कहरें कि आपने बहुत वादे किये आप कैसे सरकार कैसे चला रहे हैं। आप करें कि आप इप पच्च में आप इप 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 आप के सब सवाल के जवाब दे रहे हैं। प्रफ़ कर रहे हैं और अच्छा वादा कर रहे हैं अब धर्फी से अम्डी इस संदेव की सुन्ने कर ज़रा धैज रखिए अंतर नहीं आए आप वही कर रहे हो जो कांग्रेस कर रही है कांग्रेस की निती को ही लागू कर रहे है आपकी निती और नियत में कोई अंतर नहीं कांग्रेस की निती और आपकी नियत साफ है दोनों मिले हुए उसी एजेंडे पर आपकाम कर रहे हैं पूरी देश की जनता जान रही है आपके समर्शन की जरूत नहीं है अगर आप नहीं एक गिरी हैं तो आप अपना लिये रहे हैं सामत क्योंकि अभी यही को कहरें जो घमंड जुम्में जुम्में अपने दिखा के आए उनी सपनों के भरोते आप घमंड के में लवा लव हो गया हैं ऐसे घमंडी वाता का प्रयोग करते हैं एक बिजयती वाले कम जाम कर रहे हैं आप तो सबक है सब्सक्ता में आगए जो आज़त आपको विपक्ष में रहने की हो गए थी सुने संदेव जी वही आज़त आप सब्सक्राइब ज़ता हैं आप विपक्ष की जनता ने आप पाईटी को विपक्ष की स्थिति में सोचा आज विपक्ष में रखने के लाइब पाईब जाए और जो वह एक अलग मस्क्राइब और यहां पर वापस आप वापस हमने मुद्बर आते सब्सक्राइब नहीं होने देंगे दिल्ली को प्रश्टाचार काड़ा नहीं बनने देंगे जैसे आपने यूपी में और यह आप आप यह जी नहीं हो गया हैं सब्सक्राइब नहीं होगा हमारा जो मुद्दा है हम उस पर आते ठीक है पार्टी या सरकार किसकी बनेगे वह एक अलग मुद्दा है सब्सक्राइब नहीं है प्रोफेशनलिजम का सवाल ठीक है बार बार जैसी को उठाया जा रहा है कि वह प्रोफेशनल है एक कवी है वो कहीं भी जाने के लिए स्वतंत्र है किसे भी मंच को साजा कर सकते हैं लेकिन अगर वो 2013 में नहीं गए हैं 2014 में खुद फोन करते हैं वो कहते हैं कि मुझे भी आमंतरित कीजिए या मैं भी आना चाहता हूँ अपने इच्छा जाहिर करते हैं तो सवाल ये है कि 2013 और 2014 में ऐसा क्या फरका है बिल्कुल देखे क्या है कि एक प्रोफेशनल के तौर पर वो किसी भी मंच पर जाय करके अपना कविता पार्ट करने के लिए सोतंत्र हैं लेकिन अगर वो आम आदनी पार्टी के एक दावर नेता जो कि राहुल गान्दी खिलाफ चुनाव लड़ चुके हैं मेठी में जरूर है कि इस तरह की बातों के आने से निशीत रुप से आम आदमी पार्टी को के जो नेता है या जो पार्टी है उसको कहीं एक दिफेंसिव मोड में आना पड़ रहा है और अगर वो पार्टी के कदावर नेता है तो उनको भी इस बात को सोचना पड़ेगा कि आखिर पार्टी को दिफेंसिव होना प्ला रहा है तो निशीत रुप से पार्टी के लिए हे ठीक नहीं है धमकार हैं पार्टे को कुमार विश्वास, संदीव दूबर साह24 साथ कुछ ऐसा तो है? बिलकुझ नहीं धमकार है आप मुझे रोकते हैं तो मैं पार्टी छोड़ दूँगा। परना है और अपनि होड़ एक ьеक्त है ने इसी पर वार्टिост भार अधाटी थेश्श के स हब किभी हों युदेगे ह में दीओनिफिके स्टेल नहीं वहरा सदेंसे, कि रहा सब्हुन्दन पेल दुर्व बंचतेर की स्वूतन लेकां आपकल पार्टी बनाईए उसमें उसको कह दिए सबसे बड़ा नेता है नेता कौन बड़ा है और कौन छोटा है देश की जनता बनाती है नमबर एक और दूसरी अभी क्या होगा इनके हाँ आगे-ागे होता है क्या आखरी कमेंट दुबेज आप इसे कोई अज्यात कारण तो लेकिन सवाल यही है कि आमादी पार्टी और बी जेपी की सता किसकी दिलिना आने वाली है और ऑर सातीना सवाल यह भी कुमार विश्वास क्या बीजीपी या नरिंद मोदि के मुरिद तो नही हो रहे बहुत-बहुत शुक्री आप तमाम महमानों का हमारे साथ इस साथी सर सकते हैं जवाब के लिए आप समस करते हैं असमस करने के लिए अपने मैसेज बॉक्स में जाएं एस यूटी लिखें फिर स्पेस दें फिर अगर आपका जवाब हाँ है तो यस लिखें और अगर ना है तो नो लिखें इस मैसेज को आप 0875 0047855 पर भेज दें आप अपने जवाब हमारी वेबसाइड www.sudashannews.com पर जाकर भी दे सकते हैं सवाल का जवाब अगले दिन रात नौ बजे के शो में दिखाया जाएगा तो सवाल का जवाब कल रात नौ बजे के शो से आप पहले दे सकते हैं इत तमाम जवाबों की प्रतिक्रिया हैं कल रात नौ बजे के शो में दिखायी जाएगी इस एक साथ इस खास पिश्कश में इतना ही मुझे दीर चीए इजाज़त लेकिर कल का जो प्रतिक्रियाएं उसके बारे में आपके बदाते हैं क्या बदलते हालाथ में दिल्ली में चुनाव होने चाहिए यह हमारा सवाल कल का था इसमें आप तक प्रतिक्रिया जो हम तक पहुँची है उसमें लोग की रहा हैं ते 70% का मनना है हाँ और 17% का है नहीं इसके साथ इसकास पर श्रिश्मत नहीं बागी खबरों के लिए देखते रहे हैं सुदार्शन नियूस